Hello dear students, welcome to my channel. My name is Lata. और बच्चों आज हम स्टडी करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स एक्सरसाइज 1.2 का। तो इसमें क्या पूछा है कि explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and seven into six into five into four into three into two into one plus five are composite numbers. हमने एक्सप्लेन करना है कि ये जो नंबर्स है वो कंपोजिट नंबर्स क्यों है। है तो ये कंपोजिट ही नंबर्स, पर क्यों है? तो बच्चों मेरी प्रीवियस वीडियोस जो है कंपोजिट और प्राइम नंबर के ऊपर वो आपने देख लेनी है। तो थोड़ा सा रिवीजन करवा देती हूँ। प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके ओनली टू फैक्टर्स होते हैं। क्या प्राइम नंबर्स के ओनली टू फैक्टर्स होते हैं, एक वन और वो नंबर खुद ही। और जो कंपोजिट नंबर्स होते हैं उनके मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं, वन वो नंबर और अनदर कोई और नंबर। या सिंपल वे से हम ये बोल सकते हैं कि प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो कि वन से डिवाइड होते हैं या खुद से डिवाइड होते हैं, बाकी किसी अनदर नंबर से डिवाइड नहीं होते। और कंपोजिट नंबर्स वो नंबर होते हैं वो कि अनदर नंबर से भी डिवाइड हो जाते हैं। किसी भी मेथड से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर वाला देखते हैं, seven into eleven into thirteen plus thirteen is equals to. अब बच्चों इसमें कितनी टर्म्स है? There are only two terms. अब इन दोनों टर्म्स में कॉमन क्या है? थर्टीन। तो थर्टीन को बाहर निकालो तो अंदर क्या बचा? सेवन इंटू इलेवन प्लस यहाँ पे आ गया वन। अब इसको सॉल्व कर लो, थर्टीन ये आ गया सेवेंटी सेवन प्लस वन और ये कितना आ गया? थर्टीन इंटू सेवेंटी एट। अब बच्चों थर्टीन जो है वो हमारा प्राइम नंबर है और सेवेंटी एट क्या है? कंपोजिट नंबर है, या सेवेंटी एट जो है वो बाकी अनदर नंबर से भी डिवाइड होगा। अब यहाँ कितने फैक्टर्स बन रहे हैं? थर्टीन ये एक फैक्टर हो गया और सेवेंटी एट ये इवन नंबर है, ये टू से भी डिवाइड हो गया। तो क्या इसके मोर देन टू फैक्टर्स है या सेवेंटी एट के मोर देन टू फैक्टर्स होंगे? या ये जो पूरा सॉल्व करके आया एक फैक्टर इसका थर्टीन आ रहा है, एक सेवेंटी एट आ रहा है और सभी नंबर्स का जो फैक्टर होता है वन तो पक्का ही होता है, तो मोर देन टू फैक्टर्स है, तो इसलिए ये नंबर क्या हो गया हमारा कंपोजिट, कंपोजिट नंबर। आई बच्चों बात समझ? ये थर्टीन, ये जो नंबर हमने सॉल्व किया एक फैक्टर इसका थर्टीन है, एक सेवेंटी एट है और एक क्या हो जाएगा वन, क्योंकि सभी नंबर्स का फैक्टर जो है वन पक्का ही होता है। अब नाउ नेक्स्ट को सॉल्व करते हैं। Seven into six into five into four into three into two into one plus five. And what is common? Common निकालो, there are two terms here also, five is common and अंदर कितना बचा? Seven into six into four into three into two into one plus one. अब बच्चों जो अंदर वाली टर्म्स हैं इनको आप सॉल्व कर लो। ये कितना आ गया? Forty two into seven six forty two into four three ज़ा ट्वेल्व इंटू टू वन ज़ा टू प्लस वन। अब five, here is five, forty two into twenty four plus one. अब ये आ गया फाइव एंड फोर्टी टू और ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई करके देखते हैं। Forty two and twenty four, eight four sixteen, one carry, four two ज़ा एट और नाइन, ज़ीरो, ये आ गया ज़ीरो, वन कैरी, ये सॉरी ये आ गया एट एंड ये वन कैरी एंड ये one thousand eight plus one. अब ये कितना आ गया? फाइव और वन थाउजेंड नाइन। अब बच्चों एक फैक्टर जो है फाइव आ रहा है, एक वन थाउजेंड नाइन आ रहा है इसको सॉल्व करके, और इसका एक फैक्टर वन भी होगा, तो ये मोर देन टू फैक्टर्स हो गए। जिन नंबर्स के मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? कंपोजिट नंबर। तो ये क्या हो गया? कंपोजिट नंबर। तो बच्चों आपने ऐसे इसको एक्सप्लेन करना है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। आपने बच्चों मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिल पाए। बच्चों मैं इजी से इजी मेथड का यूज़ कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए और आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ले सकें। Thanks for watching.